लालू प्रसाद यादव को एक बार फिर से जेल जाना पड़ सकता था, लेकिन इस दौरान एक बहुत बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। लालू प्रसाद यादव को किन मामलों में जेल जाना पड़ सकता था, ये विस्तार से बातचीत करेंगे। और बीजेपी ने बिहार में रातों रात खेल को कैसे बदल दिया है, इसके बारे में भी विस्तार से चर्चा हम करने वाले हैं इस वीडियो में। और इसके साथ साथ अब महागठबंधन के नेता राहुल गांधी ने एक बार फिर से बड़ी रैली निकालने को लेकर के बड़ी बात कही है। देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को आरा से जी हां सांसद और मंत्री ने इस्तीफे देने की बात क्यों कही, वीडियो हुआ सोशल मीडिया पर वायरल, इस पर भी विस्तार से जानेंगे। और बिहार में संपूर्ण शराबबंदी कानून के बने मजाक को लेकर के आई एक बड़ी जानकारी आपको विस्तार से बताएंगे। बताने का प्रयास करेंगे कि अब महागठबंधन के अंदर एक बार फिर से पप्पू यादव ने नीतीश और तेजस्वी का समर्थन क्यों किया, इस पर भी विस्तार से रहेगी बातचीत। और आज की बड़ी खबर में बात करेंगे कि अब मंत्रियों के जांच की आंच पर गर्म होगा दिल्ली का सियासत का चूल्हा, और ऐसे में अरविंद केजरीवाल भी फंस सकते हैं। चिराग पासवान ने चाचा पशुपति पारसनाथ को अलग करने के लिए लिया एक बहुत बड़ा निर्णय, जिसको सुनकर के आप भी चौंक जाएंगे। और बात करेंगे बिहार पुलिस के जवानों पर हो रही बड़ी कार्रवाई को लेकर के क्या है नई दिशा निर्देश, इस पर भी होगी विस्तार से बातचीत। और जानने का प्रयास करेंगे कि तेजस्वी यादव ने बिहार के युवाओं को कितना दिया रोजगार, बीजेपी के लोगों ने आखिर तेजस्वी का समर्थन और सपोर्ट क्यों किया, इसके पीछे के वजह और कारणों को जानने का प्रयास करेंगे। अमित शाह ने इस बार होने वाले नौ राज्यों के चुनाव में 2023 में बड़े इतिहास रचने का बारे में विस्तार से बताया। और जीतन राम मांझी ने अपने बेटे को बिहार का मुख्यमंत्री बनाने की बातें क्यों कहे, इसके बारे में भी विस्तार से डालेंगे नजर। उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल कर दीजिएगा सब्सक्राइब। शुरुआत करते हैं बड़ी खबर से। दरअसल इस वक्त की आई एक बड़ी रिपोर्ट ने सबको चौंका दिया है। बड़ी खबर यह है कि एक बार फिर से देश के अंदर इस बात को लेकर के चर्चा है कि लालू प्रसाद यादव के छोटे लाल ने बिहार में कमाल कर रखा है और छोटे लाल ने बिहार के युवाओं को रोजगार के लिए सबसे बड़े पैमानों पर भरमार दे रखा है। लेकिन सबसे बड़ी सच्चाई और सच्चाई से अवगत कराने हम आपको आए हैं। तेजस्वी यादव बिहार के एक ऐसे नेता हैं जिन्होंने बिहार के प्रति अपनी रोजगार की भावनाओं को रखा, शायद इसीलिए उनसे आज भी जनता प्यार और समर्थन उनका करती है। और आने वाले वक्त में तेजस्वी अपने बच्चों को रोजगार भी देंगे, ऐसे में साफ है। अगर आप भी तेजस्वी यादव के कट्टर समर्थक हैं तो इस वीडियो पर 5000 से ज्यादा लाइक कर अपने सपोर्ट और समर्थन को जरूर बरसाइएगा और कमेंट बॉक्स में केवल और केवल सीएम तेजस्वी यादव ही आज रहना चाहिए।
बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है राहुल गांधी को लेकर के। राहुल गांधी ने मानो जैसे रणनीतियों को बदल कर रख दिया हो। देश में राजनीति के क्या मतलब है और क्या असर है, यह सब कुछ बदलते नजर आए राहुल गांधी। राहुल ने कहा कि अब भारत जोड़ो यात्रा के साथ ही हम इस बात पर विचार करेंगे कि किस तरीके से आने वाले वक्त में हम सबको मिलकर के बदलाव करना है। ऐसे में बदलाव की रास्तों पर सबको एक साथ बढ़ना होगा। देश के लोगों को ये जानना होगा, समझना होगा कि हम सब एक हैं, पर कुछ लोगों ने हमें बांट रखा है। कुछ लोगों ने मानो जैसे हम सबको बांट करके कुछ बड़ा शील्ड और इतिहास को जीतने वाले हों। भारत को बांट करके किसी को क्या मिल जाएगा, ये आज तक हमें भी पता नहीं चला। भारत को बांटने वाले लोगों पर जमकर के राहुल गांधी बरसे। राहुल ने अपनी बड़ी बड़ी बातों को रखा और यह भी बताने का प्रयास किया कि कुछ लोग जो कुछ भी चाहते हैं वो मंसूबे कामयाब हम नहीं होने देंगे। ऐसे में दोस्तों आपका क्या कहना है, अपनी राय हमें कमेंट। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को लेकर के। देश के प्रधानमंत्री के नाम की चर्चा यूँ ही नहीं बल्कि कुछ तो खासियत उनमें है। प्रधानमंत्री के मंत्रियों की क्या है कवायद और आखिरकार अब मंत्रियों ने भी इस्तीफे की मांग को लेकर के क्या कुछ कहा है, इस पर विस्तार से नजर डालेंगे। उससे पहले आप यह समझ लीजिए कि आज देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने देश के लोगों के साथ मिलकर के आगे बढ़ने का निर्णय लिया है। उन्होंने कहा है कि हमारे कब्र को खोदने वाले लोग यह जान लें कि भारत की जनता निष्पक्ष तरीके से हम लोगों के साथ है और हमारे साथ निस्वार्थ भावना से जुड़ी हुई है। देश की जनता ने हमें जो प्यार और आशीर्वाद दिया है, जिसके बदौलत आज हम यहाँ तक आ और पहुँच पाए हैं, इसे हमें कदा भी भूलना नहीं चाहिए। ऐसे में आज प्रधानमंत्री की इस बातों से कहीं ना कहीं देश के लोगों को समझने और बूझने की क्षमता मिल रही है और देश के लोग इसे समझ और बूझ रहे हैं प्यार से। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। बड़ी खबर यह है कि आज सोनिया गांधी ने और राहुल गांधी ने जो कुछ भी कहा वह बड़ा इतिहास है। दरअसल बीजेपी की राष्ट्रीय बैठक के बाद में, इसके बाद में राष्ट्रीय अधिवेशन के बाद में एक बड़ा फैसला आया। फैसला इस बात को लेकर के कि अब राहुल गांधी गठबंधन पर भी ध्यान देंगे। जो भी गठबंधन है और जो भी गठबंधन करने हैं, इस पर खास तौर पर राहुल गांधी का ध्यान होगा। राहुल गांधी ने बाकायदा इस बारे में बताया भी कि गठबंधन की नीतियों को मजबूत करने की रणनीति कैसे करनी है और गठबंधन की रणनीतियों को मजबूत करने की राजनीतिक अगर हम लोग बेहतर कर सकते हैं तो परिणाम भी बेहतर आएगा। राहुल गांधी के इस बताए गए जी हाँ, बातों को लेकर के अब तमाम नेता जो कांग्रेस के हैं वो आगे बढ़ रहे हैं और तमाम नेताओं ने, कांग्रेस के नेताओं ने आगे बढ़ते हुए लोगों को एक सूत्र में बांधने का सबसे बड़ा निर्णय लिया है। देश के लोगों के साथ अब राहुल की सपोर्ट और समर्थन की तस्वीरें सामने निकल करके आ रही है। खैर, आपका क्या कहना है, कमेंट करें।
बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है जीतन राम मांझी को लेकर के। जीतन राम मांझी ने बाकायदा इस बात को अब साफ शब्दों में बयान कर दिया है कि बिहार के अगले उत्तराधिकारी और बिहार के सीएम पद की उम्मीदवारी अब उनके बेटा भी कर सकते हैं। बिहार के अंदर हर एक घर में सीएम बनने की चेष्टा है, वह मांझी परिवार हो या फिर वह नीतीश कुमार का परिवार हो या फिर जीतन राम मांझी के बाद में अगर बात करें तो कुशवाहा के परिवार, उपेंद्र कुशवाहा या तेजस्वी यादव, ये सबको सीएम बनना है। लेकिन सीएम कैंडिडेट के दौर में अगर कोई नाम की चर्चा सबसे अधिकतम होती है या वोट बैंक की संख्या से भी देखें या फिर यूँ ही देख सकते हैं कि जिसके अंदर गुणवत्ता हो और गुण हो, जिसका नाम है तेजस्वी यादव। तेजस्वी यादव बिहार के नेक्स्ट सीएम बनेंगे, इस बात को आप गांठ बाँध रख लीजिए। और ऐसे में तमाम बड़े बड़े नेताओं के द्वारा जो कुछ भी कहे जा रहे हैं, ये हवा हवाई ही साबित होने वाले हैं। जीतन राम मांझी के बेटे को लेकर के कहा गया कि ये जी हाँ सीएम बनेंगे। बिहार और बिहार के साथ साथ कई अन्य राज्यों को फतह और जीत के रास्तों पर ले जाने के लिए अमित शाह भी अब लग चुके हैं। अमित शाह वैसे एक बहुत बड़े रणनीतिकार भी हैं और राजनीति के मज़े खिलाड़ी भी हैं। वह सरकारों को तोड़ मरोड़ करके, जोड़ करके खुद बनाने वाले एक ऐसे नेता हैं जिनके ज्ञान के बारे में जितनी बातें की जाए उतनी कम है। अद्भुत ज्ञान रखते हैं। वह तमाम अन्य राज्यों में जहाँ बीजेपी की सरकारें नहीं बन सकती हैं, वहाँ भी बीजेपी की सरकारों को बना देते हैं। शायद इसीलिए एक ऐसा नाम उन्हें दिया गया है जो नाम उनके ऊपर शोभा भी देता है। ऐसे में वह कौन सा नाम है, आइए बता देते हैं। चाणक्य की। चाणक्य के नाम की आपने बात सुनी होगी, वही चाणक्य का नाम अब उन्हें दिया गया है। माना जा रहा है कि वह एक ऐसे चाणक्य हैं जो नीतियों को बदल करके बहुत तेजी से चीज़ों को बदलने में प्रयास करते हैं। बड़ी खबर। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। अमी इस वक्त जो है मंत्री की जांच की आंच जो है वो अब जो है गिरने वाली है अरविंद केजरीवाल पर। सीबीआई के रिमांड पर लिए जाने वाले एक साल के अंदर में दो बार शिक्षा मंत्री रहते और इसके साथ साथ शराब घोटाले मामले में मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी कर ली गई है। मनीष सिसोदिया को रिमांड पर लिए जाने के साथ ही अब पूछताछ की प्रक्रियाओं को तेजी से किया जा रहा है। माना जा रहा है कि जांच की आँच अब अरविंद केजरीवाल तक पहुँच सकती है, इसलिए मनीष सिसोदिया को बार बार टारगेट किया जा रहा है। इधर अरविंद केजरीवाल ने कहा कि मनीष सिसोदिया को बीजेपी अपने कस्टडी में लेना चाहती है और अपनी पार्टी में शामिल करना चाहती है, इसलिए ये हम लोगों के तमाम मंत्रियों को पर अनर्गल आरोप लगा करके तोड़ने की कोशिश हो रही है। पर हम लोग एक ऐसे मजबूत पिलर हैं, एक ऐसे मजबूत खंभा है जिसे तोड़ पाना बड़ा मुश्किल का काम है। हम लोगों ने कभी भी टूटने के बारे में सोचा ही नहीं था। पार्टी बनाया उस वक्त से लेकर के आज तक टूटे ही नहीं है।
सोने और चांदी की कीमतों में आई बढ़ोतरी के साथ एक नई तस्वीरें सामने निकल करके आ रही है। देश में लगातार महँगाई अपने चरम सीमा पर है। चरम सीमा पर महंगाइयों के जाते देख लोग परेशान भी दिखाई दे रहे हैं। ऐसे में सोने की कीमत ने भी अब आग लगा रखी है। सोने की कीमत ने आसमान की ऊंचाइयों को छूते छूते अब लगातार लोगों के आँखों में आँसू ला दिया है। एक तरफ शादियों और समारोहों के लिए सोने की खरीदारी, दूसरी तरफ सोने का इतना ज़्यादा महँगा होना, सवाल तो बहुत सारे हैं साहब। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है और बड़ी खबर यह है कि आज एक बार फिर से देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के नाम की चर्चा हो रही है। देश के प्रधानमंत्री की जय जयकार हो रही है और देश के प्रधानमंत्री के नाम की जय जयकार क्यों हो रही है, आइए आपको विस्तार से इस बारे में भी बता देते हैं। दरअसल देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के नाम की जय जयकार यूँ ही नहीं बल्कि कुछ तो हो खास है जो हो रही है। ऐसे में अरविंद जी हाँ, आपको बता देते हैं कि देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने अपने गुणवत्ताओं के बारे में, गुणों के बारे में बात कहा है। आपराधिक घटनाएँ बिहार में बढ़ गई हैं और लगातार आपराधिक घटनाओं को नियंत्रण में लाने की तैयारी की जा रही है, लेकिन उसके बावजूद भी बार-बार अपराधी अनियंत्रित होते हुए लगातार गोलियों को बरसाते नजर आते हैं। जब गोलियाँ किसी के सीने को चिर बाहर निकल जाती हैं तो सरकार के तमाम मंत्री आँसू बहाते हैं और ये कहते हैं कि अब तो आ, क्या कहा जा सकता है इस मामले पर, कुछ भी कहना उचित नहीं है। हालाँकि परिवार वालों के साथ हमारी संवेदनाएँ व्यक्त करते हैं। व्हाट्सएप और व्हाट्सएप के साथ साथ अब व्हाट्सएप पर फ्रॉड कॉल को पकड़ने की बहुत बड़ी तैयारी चल रही है। दरअसल व्हाट्सएप से बचकर रहें। व्हाट्सएप और मैसेंजर पर आने वाले कुछ फर्जी कॉल आपको बुरी तरीकों से फंसा सकते हैं, बुरी तरीकों से जाल में डाल सकते हैं। ऐसे में अगर आप कहीं ना कहीं इसमें फंस गए तो आप बुरी तरीकों से फंस जाएँगे। तो एक कोशिश करें और एक प्रयास करें कि कभी भी ऐसे जाल में आप ना फंसें और इसकी तैयारी आप करके रखें, वीडियो कॉल ना उठाएँ। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। अब टाटा से लेकर के सुजुकी मोटर्स तक ने ई वाहनों पर संपूर्ण ध्यान देना शुरू किया है। ई वाहन ऐसी इलेक्ट्रॉनिक्स वाहन है जो अब टेस्ला से लेकर के तमाम बड़ी बड़ी कंपनियों को भी टक्कर दे रही है और ऐसे में इन वाहनों की चर्चा भी खूब जोरों शोरों से हो रही है। ये वाहन ऐसे वाहन हैं जो कहीं ना कहीं लोगों के दिलों में वास करते हैं, लोगों के दिलों में एक जगह बनाते हैं। बहुत से क्यूट से दिखने वाले इन वाहनों को अब टाटा से लेकर के सुजुकी मोटर्स तक ने असेंबल किया है। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, मुकेश सहनी को बीजेपी अपने खेमों में ले सकती है।
जी हाँ, बिल्कुल आपने सही सुना। बिहार बीजेपी के तमाम नेताओं ने ऐसी धीरे धीरे कवायद तेज की है जिससे जीतन राम मांझी को अपने कस्टडी में लाया जाए, उसके बाद में मुकेश सहनी को लाया जाए। और ये नेता छोटे छोटे एक गठबंधन के एक नेता ऐसे हैं जो लोकसभा के अंदर भी अपनी भीड़ों को जुटा सकते हैं, जो लोकसभा के अंदर भी नीतीश और तेजस्वी को मात दे सकते हैं। तो इन लोगों को बीजेपी ने टारगेट करना शुरू किया है और सबसे पहले इन लोगों को मना करके सपोर्ट और समर्थन मिलाने की तैयारी शुरू की है। आ, माना जा रहा है कि मुकेश सहनी का सुरक्षा बढ़ाना और केंद्र सरकार की तरफ से ये इसी ओर इशारा करता है कि कहीं ना कहीं अब जो है केंद्र की जो भूमिका है वो बदल रही है और केंद्र भी लगातार एक तरफ उन्हें ध्यान दे रहा है। खैर, आपको क्या लगता है अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।